बीते सौमवार को बल्लबगड में हुई पीम नरेंद्र मोदी की रैली का असर प्रतला विधानसबा छेत्र नवादा गाउं में देखने को मिला प्रतला विधानसबा छेत्र से बीजेपी प्रतियासी सोहन पाल छोकर केंद्रिय मंतरी कृष्ण पाल गूजर के साथ नवादा पहुंचे जहां पर नवादा की सरदारी ने सोहनपाल शोकर और केंद्रियर राज़े मंत्री कृष्णपाल गूजर को पगड़ी पहना कर उनका भवशागत किया साथ ही नवादा गाउंग की सरदारी कारेकरम में पहुंचकर विसंदेज देने की बात कही उन्होंने कहा कि आने वाली किस तारी को बीजेपी के पक्ष में वोट डाल कर सोहनपाल शोकर को चंडी गड़ बेजने का काम करेंगी देकि आप देख रहे हैं लोगों में जिस तरह का जो सरुसा है और मोदी जी की रैली के बाद जो आधी बीजेपी की चली है उस सब को दीख रही है और इस बार फईदाबाद लोगसभा की नौ की नो सीटे भारती जनता पारिटी जीत कर आधने मोदी जी हमिशार मनुला जी की जोली में डालने वाले हैं जो नीता है उसके बारे में क्या किना चाहूंगा देकि मैं बागियों के बारे में कुछ नहीं कहता यह तो देंता फैसला करेगी कि बागी के साथ रहना है या साथी के साथ रहना है